दोस्तों, अमेरिका ने बावन साल बाद फिर से चाँद पर अपना पेलोड उतार दिया है। माना हम चंद्रयान की बात करें तो चंद्रयान जो था वो सदर्न पोलर रीजन के बहुत पास गया था। हम तकरीबन 70 डिग्री साउथ पर लैंड कर गए थे, सॉफ्ट लैंडिंग हुई थी हमारे विक्रम लैंडर की। लेकिन अभी Intuitive Machine के नोवा सी लूनर लैंडर ने 85 डिग्री साउथ के पास एक क्रेटर है और उस क्रेटर के अंदर सॉफ्ट लैंड किया, यानी much more closer to the southern pole of the moon. अब ये सब हुआ कैसे, अपन इसको समझते हैं दोस्तों। तो देखो, हमने लॉन्च किया फॉल्कन 9 की मदद से नोवा सी का जो लूनर लैंडर था उसको लॉन्च किया Intuitive Machines ने। फिर सेपरेशन होता है, तो यहां पर देखो कुछ इवेंट्स लिखे हुए हैं, let's have a look at these events. Launch हुआ, फिर लॉन्च व्हीकल से सेपरेशन हुआ, देन जो थर्ड पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होता है थर्ड पार्ट में? ऑटोनोमस कमीशनिंग का मतलब क्या है? इस वक्त जो ये नोवा सी है, जो Intuitive Machine की ये जो रोबोटिक लैंडर है, ये अभी कम्युनिकेट नहीं कर रहा होता है, इसको कुछ नहीं पता होता, ये अभी भी एक तरीके से सोया हुआ है, इसका कोई कम्युनिकेशन ग्राउंड स्टेशन से नहीं हो रहा है। तो क्या हो रहा है, ये जस्ट सेपरेट हुआ है, बहुत जोरों से घूम रहा है। तो यहां पर इसके थ्रस्टर्स जो है वो इसको स्टेबलाइज करते हैं, यानी इसका जो एटीट्यूड एंड ऑर्बिटल कंट्रोल होता है, जो मैं बार बार कई बार कई वीडियोस में बता चुका हूं कि वो ही आंख नाक कान होते हैं satellite के, जो कि उसको बताते हैं कि वो कैसे घूम रही है, किधर जा रही है। तो वही जो एटीट्यूड कंट्रोल सेंसर्स हैं वो देखते हैं भाई बहुत तेज स्पिन हो रहा है, इसकी स्पिन को रोका जाता है, थ्रस्टर्स को फायर करा जाता है, कोल्ड गैस थ्रस्टर्स को फायर करके इसकी स्पिन को रोका जाता है। इसमें छोटे छोटे थ्रस्टर्स लगे हुए हैं, इसको रोका जाता है। फिर इसके ऊपर जो सेंसर्स हैं, यानी जो इसकी आंखें हैं, वो आजू बाजू के एनवायरनमेंट को देखती देखती क्या दिख रहा है मुझे, अच्छा कुछ स्टार्स के पैटर्न दिख रहे हैं, फोटो खींच लो, सूरज किधर है, सूरज किधर है, अच्छा सूरज इधर है, इसकी फोटो खींच लो। उन सेंसर्स की मदद से इसको पता चलता है कि ये कहां है, किस दिशा में जा रहा है। और फिर इसके ऊपर जो यहाँ पे इसका टॉप डेक है, वहां पर जो सोलर पैनल्स हैं उनको इस तरीके से अलाइन किया जाता है कि ये पावर जनरेट करे मैक्सिमम। तो मैक्सिमम पावर जनरेट करने लगता है, तब ये जागता है। और फिर ऑटोनॉमस कमीशनिंग से हम आ जाते हैं नेक्स्ट फेज में, जहां पर इसका कम्युनिकेशन चालू हो जाता है ग्राउंड स्टेशन से, उसको कहते हैं इंजन कमीशनिंग। इंजन कमीशनिंग में क्या होता है, इसके इंजन को जगाया जाता है। अब यहां पर जो इंजन यूज हुआ है वो मिथेलॉक्स इंजन है, यानी हमारे पास मीथेन और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन है, क्रायो इंजन है, और हम यूज करें मीथेन और ऑक्सीजन को। यह भी एक बहुत ही first in the series of different missions जो है जो चांद पर गए उनमें से एक है। यहां पर इंजन कमीशनिंग की जाती है, यानी अब इंजन को चेक किया जाता है, धीरे धीरे प्रोपेलेंट्स को इंजन के अंदर पास करने की कोशिश की जाती है, फिर चेक किया जाता है कि हाँ सब सही तो चल रहा है ना, सारे प्रॉपर जितने भी वॉल्स वगैरह हैं, जो पंप्स हैं, सब सही काम कर रहे हैं ना। क्यों? क्योंकि अब हमें जरूरत पड़ेगी जब हमें आगे निकल जाना है आगे निकल जाना है, हमें चांद की साइड जाना है, तो हमें इंजन को बर्न करना पड़ेगा। तो इंजन कमीशनिंग की जाती है, फिर करे जाते हैं कुछ मनूवर्स। तो ट्रेजेक्ट्री करेक्शन मनूवर करे जाते हैं वन टू थ्री। क्यों करे जाते हैं ट्रेजेक्ट्री करेक्शन मनूवर्स यहां पर? इसलिए करे जाते हैं क्योंकि हम जा तो रहे हैं, लेकिन अगर हमने हमारे रास्ते को अभी सही नहीं किया तो instead of going towards the moon अगर हम कहीं और निकल गए तो मिशन तो फेल हो जाना है, क्योंकि छोटा सा डेविएशन यहां पर, तो ये जो लाखों किलोमीटर की जर्नी हम ट्रेवल करेंगे तो वो छोटा सा deviation when it will end up, it, it may end up way beyond the moon. तो यहां पर ट्रेजेक्टरी करेक्शन मनूवर करे जाते हैं। हमारे पास इंजन है, थ्रस्टर्स है, फायर किया गया, हमने करेक्शन किया ट्रेजेक्टरी का। फिर नेक्स्ट स्टेप आता है manoeuvre to lunar orbit insertion. ये सारी बातें सुन के वैसे लग रहा है जैसे चंद्रयान थ्री में हमने किया था, बिल्कुल सब कुछ वैसा ही है। तो लूनर ऑर्बिट इंसर्शन करा जाता है, जो चंद्रयान थ्री का भी किया गया था। लूनर ऑर्बिट इंसर्शन के लिए क्या किया जाता है, देखो अब यहां पर ये इसका हेड है, ये इसकी टेल है, यहां पर इसको फ्लिप कर दिया है, टेल आगे है। क्यों? क्योंकि अब जब इंजन को फायर किया जाएगा तो इसको स्लो डाउन किया जाएगा, जिससे कि चांद की ग्रेविटी इसको कैप्चर कर ले। तो चांद की ग्रेविटी इसको कैप्चर करेगी तो हम बोलेंगे हमने लूनर ऑर्बिट इंसर्शन कर दिया। लूनर ऑर्बिट इंसर्शन के लिए manoeuvre to lunar orbit insertion attitude का मतलब ये वाला पार्ट है, यहां से हमने ये करा, एटीट्यूड मतलब हमने उसके ओरिएंटेशन को एडजस्ट किया, हमने फिर यहां पर थ्रस्टर्स फायर करे, स्लो डाउन किया और चांद ने उसको कैप्चर कर लिया। लूना पच्चीस में इस वाले स्टेप में प्रॉब्लम हुई थी, उनके जो थ्रस्टर्स थे वो ओवर फायर कर गए थे, स्पीड इतनी कम हो गई थी कि चांद की ग्रेविटी ने कैप्चर तो किया, लेकिन चांद के चारों तरफ घूमने की बजाय जो लूना पच्चीस था वो चांद पर जाकर भिड़ गया था। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि हमने सॉफ्ट लैंड कर दिया है चांद के ऊपर, ठीक है। और फिर हम जाते हैं लो लूनर ऑर्बिट में। ये कौन सी ऑर्बिट है? लो लूनर ऑर्बिट वही है जो चंद्रयान थ्री की ऑर्बिट भी हमने सोची थी। तो चंद्रयान थ्री की हमने जो ऑर्बिट सोची थी वो हमारी ऑर्बिट थी हंड्रेड किलोमीटर बाय हंड्रेड किलोमीटर वाली ऑर्बिट। तो एक सर्कुलर ऑर्बिट है, चांद के चारों तरफ घूमने वाली ऑर्बिट है, सौ किलोमीटर की ऑर्बिट, हम उसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। यहां तक सब कुछ परफेक्टली फाइन चल रहा है, एकदम परफेक्ट, नो इश्यूज। और ये सारी चीजें एक तरीके से आपको लग रहा होगा रिकैप हो रहा है सब कुछ जो चंद्रयान थ्री के टाइम पे भी हमने बात करी थी। आगे क्या होता है, अब इस फिगर को देखोगे तो फिर आपको याद आएंगे वो सेवनटीन मिनट्स ऑफ टेरर, है ना। तो यहां पर इस वक्त ये जो हमारा Intuitive Machine का नोवा सी लैंडर है, ये वही वही स्पीड है, तकरीबन सोलह सौ से अठारह सौ मीटर पर सेकंड वाली स्पीड है, उस स्पीड से ये आगे आ रहा है। अब यहां देखो, थोड़ा सा पहले इसका एटीट्यूड देखा, एकदम हॉरिजॉन्टल से थोड़ा सा इसको हमने पोजीशन को चेंज किया, इसकी एटीट्यूड को चेंज किया है, थोड़ा थोड़ा चेंज करा, थोड़ा और चेंज करा। इस पूरे समय में क्या हो रहा है, इस पूरे समय में ये टेरेन मैपिंग भी कर रहा है, ये देख रहा है कि मैं जहां लैंड करना चाहता हूं क्या हमें वहां पर प्रॉपर लोकेशन दिख रही है, वो मैच कर रही है। कैसे मैच कर रही है, क्योंकि ऑलरेडी ऑन बोर्ड कुछ इमेजेस हैं, उन इमेजेस से इसको कंपेयर करना है, ये सब रियल टाइम हो रहा है। यानी अब जो सेंसर्स यहाँ पे काम कर रहे हैं वो सेंसर्स वही आंख नाक कान है इसके, जो सुनेंगे, जो देखेंगे, जो इसको बताएंगे कि जहां जा रहे हैं वो सही है कि नहीं। तो पहले आता है डिसेंट ऑर्बिट इंसर्शन। तो डिसेंट करने वाले ऑर्बिट में आते हैं हम। डिसेंट करने वाले ऑर्बिट में सौ बाई सौ के ऑर्बिट से हम चेंज करके इसको, अ, डिसेंट के लिए तैयार करते हैं। फिर टेरेन रिलेटिव नेविगेशन होता है, टेरेन रिलेटिव नेविगेशन होता है, इसके ऊपर जो सेंसर्स लगे हुए वो टेरेन को देखते हैं नेविगेशन के लिए। फिर पावर डिसेंट का इनिशिएशन हुआ। पावर डिसेंट कौन सा था? वही 17 मिनट्स ऑफ टेरर वाला, वो सब हुआ। Pitch over with main engine, main engine को यूज करते हुए हम पिच ओवर करके इस पोजीशन में आते हैं, ठीक है, यहां पर हम पहुंचते हैं। फिर hazard detection and avoidance check होता है, तो यहां पर हजार्ड डिटेक्शन एंड अवॉइडेंस को चेक करा जा रहा है। We can see this happening here. यहां पर चेक करा जा रहा है कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जहां हम लैंड करना चाहते हैं वो जगह परफेक्टली फाइन तो है ना। देन वर्टिकल डिसेंट, सब कुछ चंद्रयान थ्री विक्रम लैंडर वाली बात है, वर्टिकल डिसेंट हो रहा है, वर्टिकली नीचे आ रहे हैं, फिर एक पॉइंट पे हम रुकते हैं वर्टिकल डिसेंट के बाद, फिर से हम सारी चीजें चेक करते हैं। लेकिन अब हम जहां पर हैं वहां पर हम इतने पास हैं चांद की सतह के कि मिट्टी उड़ने लग जाएगी जो हमारे थ्रस्टर्स फायर हो रहे हैं उससे। यहां पर जो हमारा ये थ्रस्टर है कंटिन्यूअसली फायर होता रहता है, कंटिन्यूअसली फायर होता रहता है, क्योंकि हमें टच डाउन करना, सॉफ्ट लैंड करना है। फिर टर्मिनल डिसेंट जो होता है, टर्मिनल डिसेंट में कैमराज का कोई रोल नहीं है। यहां पर सिर्फ और सिर्फ अब इनर्शियल सेंसर्स लगे होते हैं, मतलब हम आंख बंद करके सिर्फ आंख बिना देखे जो हम सुन रहे हैं, जो महसूस कर रहे हैं, उसके भरोसे चांद की सतह पर जाने की कोशिश करते हैं, टच डाउन की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि हम देखना भी अगर चाहेंगे तो इतनी मिट्टी उड़ रही है चांद की कि हमें कुछ दिखना नहीं है। तो होता है फिर हमारा terminal descent and then landed. So दोस्तों ये था छोटा सा video about the intuitive machines का जो अभी टच डाउन हुआ है चांद के ऊपर। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर दबा देना, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कैसा लगा। मिलेंगे अगले video में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।